नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका मेरे YouTube channel SCHOOL MATHEMATICS में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे integrals of some more types. दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने कुछ बताया था, byparts के बारे में बताया था, तो आज दोस्तों उसी के आगे शुरू करेंगे। हमारा पूरा वीडियो दोस्तों NCERT text book पे बेस्ड होगा। तो हेडिंग लिखते हैं दोस्तों, integrals of some more types, integrals of some more types. तो इसमें दोस्तों पहले हम लिख लेते हैं किसका किसका सीखेंगे। फर्स्ट है इसमें root x square minus a square, second है दोस्तों root x square plus a square को इंटीग्रेट करेंगे। थर्ड है हमारा root a square minus x square, और फोर्थ है, सॉरी दोस्तों तीन ही है इसमें, तीन ही केसेस बनेंगे, दोनों नेगेटिव नहीं हो सकता, फोर्थ केस नहीं होगा। तो दोस्तों वन, जब ये सब ये तीनों तीनों वन में डिवाइड किए गए थे, मतलब डिनोमिनेटर में थे, तब हमने किया था सब्सटीट्यूशन से। दोस्तों यहाँ भी हम सब्सटीट्यूशन से ही कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे x को क्या रख सकते हैं, ए सेक थीटा या कोसेक थीटा, यहाँ पे x को ए टेन थीटा या ए कॉट थीटा, यहाँ पे x को ए साइन थीटा या ए कॉस थीटा। लेकिन यहाँ पे हम byparts अप्लाई करेंगे, byparts से करते हैं दोस्तों। तो फर्स्ट देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे लेट, इसको i मान लेंगे, i equals to root integration of root x square minus a square d x, ये मानेंगे दोस्तों। अब इसमें क्या करते हैं हम, इसमें हम क्या करेंगे, इंटू वन कर देंगे, तो इसको फर्स्ट फंक्शन लेंगे, इसको सेकंड फंक्शन। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों, i equals to हो जाएगा root x square minus a square into integration of one d x minus कितना होगा d d x, d d x of हो जाएगा root x square minus a square into integration of one d x, और ये पूरा दोस्तों हो जाएगा यहाँ पे डी एक्स। तो i कितना होगा, अगेन देखिए यहाँ पे वन का हो जाएगा x, तो कितना हो जाएगा x into root x square minus a square minus दोस्तों रूट एक्स का होता है one by two root x, one by two root x square minus a square. Again दोस्तों x square minus a square को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कितना आएगा, टू एक्स, एक्स स्क्वायर का two x minus a square का zero into x d x. तो ये टू से दोस्तों ये टू कैंसिल हो जाएगा और i equals to कितना हो जाएगा यहाँ पे x Root x square minus a square minus x into x कितना होगा यहाँ पे, x square divided by root x square minus a square d x, ये हो गया। अब दोस्तों ऐसा करते हैं, यहाँ पे एक्स स्क्वायर, यहाँ पे x square minus a square है तो माइनस ए स्क्वायर को प्लस करेंगे, माइनस करेंगे और माइनस ए स्क्वायर को, सॉरी माइनस ए स्क्वायर को ऐड करेंगे और ए स्क्वायर को भी ऐड करेंगे यहाँ पे, दोनों कट के क्या हो जाएगा जीरो। अब हम क्या करेंगे, root x square minus a square से सेपरेट डिवाइड करेंगे, तो आई इक्वल्स टू हो जाएगा x root x square minus a square minus, क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पे, integration x square minus a square by root x square minus a square plus a square divided by root x square minus a square, यहाँ हो जाएगा दोस्तों डी एक्स। तो फिर क्या होगा यहाँ पे, I equals to x root x square minus a square minus, यहाँ हो जाएगा दोस्तों, देखिए ये रूट में है, ये वैसे है तो कितना हो जाएगा root x square minus a square d x हो जाएगा, प्लस यहाँ पे ए स्क्वायर कांस्टेंट है बाहर आएगा तो one by root x square minus a square d x, ये हो जाएगा दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, लिखेंगे I equals to x root x square minus a square, यहाँ माइनस से इंटू करेंगे तो minus integration of root x square minus a square d x, ये जगह minus a square integration of one divided by root x square minus a square d x, ये हो जाएगा। तो आई इक्वल्स टू कितना हो जाएगा दोस्तों, x into root x square minus a square, दोस्तों ये आई के इक्वल है, integration of root x square minus a square ये आई के इक्वल है तो माइनस आई हो जाएगा, माइनस ए स्क्वायर, और ये हो जाएगा दोस्तों integration of one divided by root x square minus a square d x. तो दोस्तों ये माइनस आई इधर आएगा तो कितना हो जाएगा यहाँ पे टू आई हो जाएगा, ये हो जाएगा x root x square minus a square minus a square, ये हो जाएगा दोस्तों integration of one divided by root x square minus a square d x. अब दोस्तों हम क्या करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे तो आई इक्वल्स टू हो जाएगा यहाँ पे x by two Root x square minus a square minus a square by two और one by root x square minus a square का integration log mod x plus root x square minus a square plus constant. दोस्तों ये आ गया। अब दोस्तों इसका जब हम यूज करेंगे आगे के क्वेश्चंस में, इस टाइप के अगर क्वेश्चंस आएंगे एक ही जगह कोई कांस्टेंट रख के, तो हम सीधे फॉर्मूले की तरह दोस्तों यूज करेंगे। तो इसे आपको याद रखना है। ये हो गया दोस्तों, ये, ये तो वही हो गया, वन बाई वाला फॉर्मूला इससे आ गया। बाकी जिसको हमें इंटीग्रेट करना है उसमें एक्स बाई टू से इंटू किया गया है। अभी बाकी और भी देखते हैं दोस्तों, फिर हमको एक कॉमन आइडिया मिलेगा कि कैसे हम इसे याद करेंगे। तो सेकंड देखिए दोस्तों क्या है इसमें, यहाँ भी आई मान लेंगे, I equals to integration of root x square plus a square d x, यहाँ भी इंटू वन लिख देंगे हम। अब इसको क्या मानेंगे, फर्स्ट फंक्शन, इसको मानेंगे सेकंड फंक्शन। तो I equals to क्या हो जाएगा यहाँ पे, root x square plus a square into integration of one d x minus क्या हो जाएगा d d x of root x square plus a square into integration of one d x, और यहाँ क्या हो जाएगा दोस्तों डी एक्स, ये हो जाएगा। अब करते हैं दोस्तों इसके आगे हम, तो क्या होगा यहाँ पे I equals to ये हो जाएगा root x square plus a square, one का इंटीग्रेशन एक्स हो जाएगा x minus integration of root x square plus a square का one by two root x square plus a square, और दोस्तों x square plus a square को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो टू एक्स प्लस जीरो और इंटू एक्स डी एक्स ये हो जाएगा। फिर आगे कितना होगा दोस्तों यहाँ पे x into root x square plus a square minus, यहाँ टू से टू कटा दोस्तों, x into x x square, x square divided by कितना हो जाएगा root x square plus a square d x, ये हो गया। अब क्या करेंगे दोस्तों इसमें हम, अब ये हो जाएगा यहाँ पे भी दोस्तों क्या करेंगे प्लस ए स्क्वायर और माइनस ए स्क्वायर, फिर इसे डिवाइड करेंगे अलग अलग, तो x into root x square plus a square minus, यहाँ सेपरेट डिवाइड करेंगे तो x square plus a square में डिवाइड करेंगे root X square plus a square से, और ये हो जाएगा दोस्तों minus a square divided by root x square plus a square d x. अब क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे I equals to हो जाएगा x, ये हो जाएगा root x square plus a square minus, यहाँ अलग अलग इंटीग्रेट करेंगे दोस्तों, x square plus a square divided by root x square plus a square d x. अब ये माइनस माइनस प्लस होगा, साथ ही साथ ए स्क्वायर बाहर आएगा, integration of one divided by root x square plus a square d x, ये हो जाएगा दोस्तों। अब यहाँ से I equals to कितना हो जाएगा, x root x square plus a square minus, ये दोस्तों रूट में है और ये है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे integration of root x square plus a square d x plus दोस्तों हो जाएगा यहाँ पे ए स्क्वायर, और इसको लिख सकते हैं हम लोग, अभी ऐसे ही रहने दें, फॉर्मूला बाद में अप्लाई करेंगे, x square plus a square d x. ये दोस्तों आई है पूरा, तो I equals to हो जाएगा x root x square plus a square minus I plus a square, ये हो जाएगा लॉग मॉड, ये कितना हो जाएगा x plus root x square plus a square. अब माइनस आई इधर आएगा तो कितना हो जाएगा टू आई, ये हो जाएगा x root x square plus a square plus a square log mod कितना हो जाएगा x plus root x square plus a square. तो आई कितना होगा दोस्तों, टू से डिवाइड करेंगे, टू से इंटू है तो x by two root x square plus a square plus a square by two, ये हो जाएगा दोस्तों log mod x plus root x square plus a square plus constant. तो ये दोस्तों हो गया आपका सेकंड वाला पार्ट। इसे भी दोस्तों आगे हम क्या करेंगे, फॉर्मूले की तरह यूज करेंगे। इसको आप अपनी कॉपी पे ऐसे ही नोट कर लेना। डेरिवेशन सीखना दोस्तों, डेरिवेशन भी करना आप। तो दोस्तों ये सेकंड हो गया। अब आते हैं दोस्तों थर्ड पे, देखते हैं थर्ड वाला क्या कहता है। यहाँ पे ये है integration of root a square minus x square d x. इसको भी दोस्तों आई मान लेंगे और यहाँ पे क्या कर देंगे इंटू वन। तो इसको फर्स्ट, इसको सेकंड, सेम वही स्टेप्स है दोस्तों जैसे बाकी ऊपर के दो पार्ट्स में हमने किया। तो क्या हो जाएगा, I equals to हो जाएगा यहाँ पे root A square minus x square into integration of one d x minus क्या हो जाएगा यहाँ पे d d x of root a square minus x square into integration of दोस्तों कितना हो जाएगा वन डी एक्स और फिर पूरे को हम इंटीग्रेट करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में। तो ये हो जाएगा दोस्तों एक्स, तो आई इक्वल्स टू हो जाएगा x root a square minus x square minus root x का one by two root a square minus x square into a square को करेंगे zero minus x square minus two x into x d x, ये हो गया। अब दोस्तों क्या हो जाएगा यहाँ पे I equals to x root a square minus x square. दोस्तों देखिए यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है तो प्लस होगा, एक तो टू से टू गायब होगा और एक एक्स एक्स इंटू होगा, तो कुल मिला के आएगा plus x square divided by root a square minus x square d x, ये हो जाएगा। अब कितना हो जाएगा यहाँ पे आई इक्वल्स टू हो जाएगा x root a square minus x square plus, अब दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे ए स्क्वायर को माइनस करेंगे और ए स्क्वायर को प्लस, ये डिवाइडेड बाई हो जाएगा दोस्तों root a square minus x square d x, ये इतना हो गया। अब क्या हो जाएगा यहाँ पे I equals to, I equals to हो जाएगा x root a square minus x square plus, ये प्लस ए स्क्वायर है दोस्तों, और यहाँ से माइनस लेंगे तो क्या आएगा a square minus x square divided by root a square minus x square d x, ये हो जाएगा। फिर करेंगे तो आई इक्वल्स टू हो जाएगा x root a square minus x square plus, इससे दोस्तों अलग अलग डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे a square one by root a square minus x square d x, यहाँ हो जाएगा दोस्तों minus a square minus x square divided by root a square minus x square d x. फिर क्या होगा दोस्तों यहाँ पे आई इक्वल्स टू ये हो जाएगा x root a square minus x square plus दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा यहाँ पे a square one by root a square minus x square का दोस्तों क्या होता है यहाँ पे साइन इनवर्स, ये आपने पढ़ा होगा sine inverse x by a. यहाँ दोस्तों हो जाएगा root a square minus x square d x, ये कट जाएगा, सेम है दोनों, ये आई हो जाएगा, फिर ये किसके इक्वल होगा आई, और ये माइनस आई जब इधर आएगा तो कितना हो जाएगा two I equals to x root a square minus x square plus a square Sine inverse x by a. अब दोस्तों लास्ट में हम कांस्टेंट ऐड करेंगे, पहले टू से डिवाइड करेंगे सबको, तो I equals to हो जाएगा एक्स बाई टू, ये हो जाएगा root a square minus x square plus a square by two into sine inverse x by a plus constant. तो दोस्तों ये हो गया आपका थर्ड पार्ट। तो अब दोस्तों याद रखने का तरीका क्या है कि जिसको हम इंटीग्रेट कर रहे हैं, देखिए उसमें एक्स बाई टू से इंटू है, अगर ए स्क्वायर के आगे प्लस है तो ए स्क्वायर बाई टू, अगर माइनस है तो minus a square by two, बाकी वन डिवाइडेड बाई वाला जो फार्मूला आपको बताया गया था वो अप्लाई हुआ। ऐसे ही दोस्तों देखिए सेकंड में देखिए हमें root x square plus a square को इंटीग्रेट करना था, तो एक्स बाई टू से इंटू ए स्क्वायर के आगे अब प्लस साइन है तो प्लस, और बाकी वन डिवाइडेड बाई का जो फार्मूला हमने अप्लाई किया था वो, तो ऐसे ही फर्स्ट वाला भी हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये तीन फार्मूले हैं। अब हम आते हैं अपने NCERT text book के एग्जाम्पल्स पे। तो देखते हैं दोस्तों क्या है इसमें। देखिए आप सबसे पहले एग्जाम्पल ट्वेंटी थ्री क्या कहता है इसमें, फाइंड, फिर क्या है integration of x square plus two x plus five, root में है दोस्तों square root of x square plus two x plus five d x. तो करेंगे दोस्तों इसे भी हम एग्जाम्पल ट्वेंटी थ्री। तो क्या है दोस्तों यहाँ पे integration of root x square plus two x plus five d x. अब दोस्तों इसे पहले कंप्लीटिंग स्क्वायर से करेंगे तो क्या हो जाएगा, x square plus two into one into x. अब दोस्तों वन से इंटू है तो वन का स्क्वायर प्लस वन का square minus plus five d x, ये होता है। ये हो जाएगा दोस्तों इंटीग्रेशन ऑफ रूट, ये हो जाएगा एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा एक्स प्लस वन का whole square minus one plus five d x, ये हो जाएगा। और फिर क्या हो जाएगा दोस्तों, this equals to integration of root x plus one का whole square, five minus one हो जाएगा प्लस फोर डी एक्स हो जाएगा, और ये हो जाएगा integration of root x plus one का होल स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर। तो एक्स प्लस वन को टी लिखेंगे यहाँ पे, तो let x plus one equals to t, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे यहाँ पे, D d x of x plus one equals to d d x of t. तो x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में वन, वन का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में जीरो, तो हो जाएगा d d x of t. तो दोस्तों डी एक्स कितना हो जाएगा यहाँ पे d t, d x equals to d t. तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे integration of root t square plus two square, ये हो जाएगा यहाँ पे डी टी। तो अब देखिए दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा यहाँ पे, this equals to formula apply करेंगे। दोस्तों फार्मूला आप अपनी कॉपी पे लिख लीजिए वीडियो देखते समय, क्योंकि जो एग्जाम्पल्स हम यहाँ पे करेंगे हम डायरेक्ट फार्मूले को अप्लाई करेंगे। तो अपनी कॉपी या पेज पे लिखकर सामने रखिए, जिससे आप देख सकते हैं कौन सा फार्मूला मैं अप्लाई कर रहा हूँ। तो क्या हो जाएगा, पहले टी बाई टू से इंटू करेंगे इसमें root t square plus two square. फिर क्या हो जाएगा दोस्तों, ए स्क्वायर बाई टू, तो two square by two log mod t plus root t square plus two square plus constant. अब दोस्तों टी की वैल्यू हम वापस रख देंगे तो कितना हो जाएगा वन बाई टू, टी कितना है एक्स प्लस वन, ये हो जाएगा रूट एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस दोस्तों हो जाएगा यहाँ पे फोर बाई टू, ये हो जाएगा लॉग मॉड, ये हो जाएगा x plus one plus root, ये हो जाएगा एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस कांस्टेंट। फिर कितना होगा one by two x plus one root. दोस्तों ये कितना होगा, जो ओरिजिनल वाला है, ओरिजिनल फंक्शन दिया है वही होगा, उसी को हमने कंप्लीटिंग स्क्वायर में चेंज किया था। तो इसको करोगे तो कितना आएगा x square plus two x plus five, two से फोर को कट करोगे टू, ये हो जाएगा लॉग मॉड, ये हो जाएगा x plus one plus root x square plus two x plus five plus constant. तो ये दोस्तों आपका हो गया एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी थ्री। अब है दोस्तों एग्जाम्पल ट्वेंटी फोर, क्या कहता है integration of root three minus two x minus x square d x, से हमें करना है दोस्तों example twenty four, example twenty four. तो यहाँ आ जाएगा integration of root three minus two x minus x square d x. तो दोस्तों इसे कंप्लीटिंग स्क्वायर से करेंगे हम, पहले इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर बनाएंगे। तो क्या है यहाँ पे three minus two x minus x square, यहाँ पे हम माइनस कॉमन ले लेंगे तो x square plus two x minus three होगा। ये दोस्तों होगा दिस इक्वल्स टू माइनस, यहाँ लिख सकते हैं x square plus two into one into x plus one का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर माइनस माइनस थ्री।
ये हो जाएगा दोस्तों माइनस एक्स प्लस वन का whole square minus one minus three minus four होगा। अब हम माइनस से इंटू करेंगे तो four minus x plus one का होल स्क्वायर। तो ये दोस्तों हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ रूट, ये हो जाएगा four minus x plus one का होल स्क्वायर डी एक्स। अब दोस्तों यहाँ पे एक्स प्लस वन को टी रखेंगे, let x plus one equals to t. तो दोस्तों इसको डिफ्रेंशिएट करने के बाद कुल d x equals to d t आएगा और यहाँ हो जाएगा दोस्तों इंटीग्रेशन ऑफ फोर को लिख सकते हैं टू का square minus t square d t. तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, root a square minus x square का फॉर्मूला लगेगा, तो one by two into t into root a square minus x square plus two square by two into ये हो जाएगा दोस्तों sine inverse, sine inverse t by two plus constant. तो ये हो जाएगा वन बाई टू, टी की जगह आ जाएगा एक्स प्लस वन, ये हो जाएगा root two square minus x plus one का होल स्क्वायर प्लस टू का square four, four by two दोस्तों टू होगा, ये हो जाएगा साइन इनवर्स और टी कितना होगा x plus one by two plus constant. तो ये हो जाएगा दोस्तों वन बाई टू, ये हो जाएगा एक्स प्लस वन, ये हो जाएगा रूट। ये पूरा दोस्तों सॉल्व करेंगे, हमने कंप्लीटिंग स्क्वायर बनाया था इसको, किसको, three minus two x minus x square को, प्लस हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे टू, ये हो जाएगा sine inverse x plus one by two plus constant. तो ये दोस्तों हो गया एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी फोर। अब आते हैं दोस्तों एक्सरसाइज सेवन पॉइंट सेवन पे। एक्सरसाइज सेवन पॉइंट सेवन, तो दोस्तों इसमें क्या करना है पहले मैं दिखा देता हूं आपको। ये देखिए, integrate the functions in exercises one to nine, one to nine तक दोस्तों इंटीग्रेट करना है हमें। मैं डायरेक्ट दोस्तों क्वेश्चंस को लिखूंगा, आप वीडियो देखते समय अपने साथ बुक को रखना और क्वेश्चंस को मिलाते रहना। और टेंथ और इलेवेंथ में दोस्तों ऑप्शन टाइप है, यहाँ भी इंटीग्रेट ही करना है। तो करते हैं दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन, ये है integration of root four minus x square d x. ये हो जाएगा दोस्तों इंटीग्रेशन ऑफ रूट फोर को लिख सकते हैं टू स्क्वायर, ये हो जाएगा minus x square d x. तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा दोस्तों, root a square minus x square. तो क्या होता है दोस्तों a square minus x square का, वन बाई टू एक्स, फिर हो जाएगा रूट Two square minus x square. अब टू स्क्वायर के आगे प्लस है तो कितना हो जाएगा plus two square by two into ये हो जाएगा sine inverse x by two x by a plus constant. Two से ही स्क्वायर कटेगा दोस्तों तो कितना होगा one by two x root ये हो जाएगा four minus x square plus two into sine inverse x by two plus constant. तो ये रहा दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर वन। अब आते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू पे। क्या है इसमें integration of root one minus four x square d x. तो दोस्तों एक चीज़ आप याद रखना कि जो हमारा वेरिएबल है उसका कोएफिशिएंट प्लस वन या माइनस वन होना चाहिए। जैसे एक्स स्क्वायर है इसका कोएफिशिएंट प्लस वन या माइनस वन होना चाहिए। दोस्तों अगर उसके अलावा कोई और नंबर है तो उसको हम बाहर ले लेंगे और कोएफिशिएंट को क्या बना देंगे यहाँ पे, वन बना देंगे दोस्तों। तो क्या लिख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों, ये हो जाएगा integration of root four common लेंगे तो कितना हो जाएगा one by four minus x square, यहाँ पे हो जाएगा डी एक्स। ये हो जाएगा दोस्तों रूट से फोर है तो टू बाहर आएगा, ये हो जाएगा integration of root one by two का square minus x square d x. ये हो गया। यहाँ भी दोस्तों वही फॉर्मूला लगेगा, root a square minus x square d x, ये चीज़ अप्लाई होगा यहाँ पे। तो देखिए कितना होगा दोस्तों यहाँ पे, ये हो जाएगा दोस्तों टू तो पहले से ही है। अब हम क्या करेंगे, एक्स बाई टू से इंटू करेंगे यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा x by two root one by two का square minus x square plus a square by two मतलब वन बाई टू का square by two into sine inverse x divided by one by two plus constant. तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों टू, यहाँ आ जाएगा एक्स बाई टू, यहाँ आ जाएगा root one by four minus x square plus यहाँ दोस्तों हो जाएगा वन बाई फोर, नीचे आएगा फोर टू जा एट हो जाएगा इंटू साइन इनवर्स, ये हो जाएगा टू एक्स प्लस कांस्टेंट। अब दोस्तों टू से इंटू करेंगे यहाँ पे तो कितना हो जाएगा टू एक्स बाई टू और यहाँ हो जाएगा root one minus four x square. दोस्तों नीचे टू आएगा क्योंकि रूट फोर ये टू हो जाएगा, टू से टू ये गायब होगा, प्लस यहाँ भी दोस्तों टू से इंटू हो जाएगा two by eight sine inverse two x plus constant, या ये हो जाएगा x by two root one minus four x square plus one by four Sine inverse two x plus constant. तो ये दोस्तों कंप्लीट हुआ आपका क्वेश्चन नंबर टू। अब आते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री पे। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में दोस्तों कहता है integration of root x square plus four x plus six d x. इसको भी दोस्तों क्या करेंगे, कंप्लीटिंग स्क्वायर, तो ये हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ, यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस फोर को लिख सकते हैं two into two into x plus, अब दोस्तों टू और एक्स को छोड़िए तो टू बच रहा है तो टू का स्क्वायर प्लस और टू का स्क्वायर माइनस कीजिए प्लस सिक्स डी एक्स हो जाएगा दोस्तों। अब ये कितना होगा, this equals to integration of, अगर इसको पूरा देखा जाए तो क्या होगा, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा दोस्तों minus four plus six d x, और ये पूरा हो जाएगा integration of root x plus two का whole square six minus four कितना हो जाएगा टू डी एक्स। अब दोस्तों हम एक्स प्लस टू को टी लेते हैं तो let x plus two equals to t, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे इसे यहाँ पे d d x of x plus two equals to कितना हो जाएगा d d x of t, तो एक्स का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में वन, टू का हो जाएगा जीरो इक्वल्स टू हो जाएगा d d x of t, तो डी एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा d t. This equals to ये दोस्तों हो जाएगा integration of x plus two हो जाएगा टी का स्क्वायर प्लस टू को लिख सकते हैं रूट टू का स्क्वायर, ये हो जाएगा डी टी। अब ये कितना होगा दोस्तों, कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा, root x square plus a square का। तो क्या करेंगे दोस्तों, पहले टी बाई टू से इंटू कीजिए, t by two into t square plus root two का स्क्वायर। अब ए स्क्वायर के आगे प्लस रूट टू के स्क्वायर प्लस, तो कितना हो जाएगा रूट टू का स्क्वायर बाई टू, फिर कितना हो जाएगा log mod t plus root t square plus root two का स्क्वायर प्लस कांस्टेंट, ये हो जाएगा दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, टी की वैल्यू रखेंगे, टी कितना है x plus two, x plus two divided by two, integration of कितना हो जाएगा एक्स प्लस टू का whole square plus root two का स्क्वायर टू, दोस्तों यहाँ रूट टू का स्क्वायर टू बाई टू, ये हो जाएगा log mod x plus two plus root, ये हो जाएगा एक्स प्लस टू का whole square plus root two का स्क्वायर टू प्लस कांस्टेंट।
फिर ये हो जाएगा x plus two divided by two into integration of x plus two का होल स्क्वायर प्लस टू। दोस्तों पूरा हम सॉल्व करेंगे तो आएगा x square plus four x plus six plus दोस्तों टू से टू कटा तो वन आया, ये हो जाएगा लॉग मॉड, ये हो जाएगा एक्स प्लस टू प्लस ये हो जाएगा root x square plus four x plus six plus constant. दोस्तों ये कंप्लीट हुआ आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। अब आते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्या कहता है question number four, integration of root x square plus four x plus one d x. अब क्या इसको लिख सकते हैं दोस्तों, इंटीग्रेशन ऑफ रूट फोर को लिख सकते हैं हम x square plus two into two into x plus. अब दोस्तों देखिए टू और एक्स को छोड़ दीजिए तो टू बचता है, टू का स्क्वायर प्लस और टू का square minus plus one d x, ये हो जाएगा। अब ये कितना होगा, इंटीग्रेशन ऑफ ये पूरा हो जाएगा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर तो हो जाएगा रूट, ये हो जाएगा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, ये होगा minus four plus one d x, ये हो गया दोस्तों। अब ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे, ये हो जाएगा integration of root x plus two का whole square minus four plus one minus three होगा, इससे हम लिख सकते हैं माइनस रूट थ्री का स्क्वायर डी एक्स। अब दोस्तों एक्स प्लस टू को टी रखेंगे तो लिखेंगे let x plus two equals to t, इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे हम d d x of x plus two, ये इक्वल्स टू हो जाएगा यहाँ पे d d x of t. तो दोस्तों एक्स का डेरिवेटिव वन, टू का जीरो, ये हो जाएगा यहाँ पे d d x of t, तो यहाँ से डी एक्स हो जाएगा डी टी, ये हो जाएगा दोस्तों इंटीग्रेशन ऑफ रूट टी का स्क्वायर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर डी टी। तो यहाँ दोस्तों फॉर्मूला लगेगा root x square minus a square का। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों t by two root t square minus root three का स्क्वायर। अब ए स्क्वायर के आगे माइनस है तो दोस्तों क्या हो जाएगा, माइनस रूट थ्री का स्क्वायर बाई टू, ये हो जाएगा log mod t plus root t square minus root three का स्क्वायर प्लस कांस्टेंट, ये हो गया। अब हम टी की वैल्यू वापस रखेंगे तो कितना हो जाएगा, x plus two divided by two root x plus two का whole square minus root three का square minus three by two लॉग मॉड कितना हो जाएगा x plus two plus root x plus two का whole square minus root three का स्क्वायर थ्री प्लस कांस्टेंट। तो कितना होगा दोस्तों x plus two by two root x plus two का होल स्क्वायर और माइनस रूट थ्री का स्क्वायर दोस्तों पूरा सॉल्व करेंगे तो आएगा x square plus four x plus one minus three by two, ये हो जाएगा log mod x plus two plus root x square plus four x plus one plus constant. तो ये दोस्तों आपका कंप्लीट हुआ question number four. Question number five है दोस्तों, five integration of root one minus four x minus x square d x. अब दोस्तों इसे कंप्लीटिंग स्क्वायर से करेंगे हम, one minus four x minus x square, तो यहाँ से हम माइनस साइन कॉमन लेंगे तो x square plus four x minus one आएगा, ये हो जाएगा minus x square plus two into two into x minus one, ये हो जाएगा minus x square plus two into two into x, two और एक्स को छोड़कर टू बचता है तो टू का स्क्वायर प्लस और टू का स्क्वायर माइनस माइनस वन, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे एक्स प्लस टू का whole square minus four minus one equals to हो जाएगा यहाँ पे एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस फाइव, या माइनस से इंटू करेंगे तो five minus x plus two का होल स्क्वायर हो जाएगा और फाइव को लिख सकते हैं रूट फाइव का square minus x plus two का होल स्क्वायर इतना हो जाएगा। तो इसको हम लिख सकते हैं दोस्तों इसके आगे this equals to integration of ये जगह रूट, ये हो जाएगा रूट फाइव का स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर डी एक्स इतना हुआ। अब दोस्तों एक्स प्लस टू को टी लेंगे यहाँ पे, let x plus two equals to t, तो डिफ्रेंशिएट करने पे डी एक्स कितना आ जाएगा यहाँ पे डी टी आ जाएगा। ये हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ यहाँ जगह रू, रूट में रूट फाइव का स्क्वायर माइनस टी का स्क्वायर डी टी, ये होगा। अब दोस्तों क्या हो जाएगा यहाँ पे this equals to यहाँ पे जाएगा टी बाई टू रूट, ये कितना हो जाएगा रूट फाइव का स्क्वायर माइनस टी का स्क्वायर प्लस हो जाएगा यहाँ पे रूट फाइव का स्क्वायर बाई टू, ये हो जाएगा साइन इनवर्स, ये हो जाएगा t divided by root five plus constant. अब हम टी की वैल्यू रखेंगे तो टी कितना एक्स प्लस टू, X plus two divided by two, ये हो जाएगा रूट, ये हो जाएगा रूट फाइव का square minus x plus two का whole square plus root five का square five by two into sine inverse, ये हो जाएगा दोस्तों x plus two divided by two plus constant, ये हुआ। ये हो जाएगा फिर x plus two divided by two. ये दोस्तों अगर हम पूरा सॉल्व करें तो वही हमारा ओरिजिनल वाला फंक्शन मिल जाएगा जिसको हमने कंप्लीटिंग स्क्वायर से चेंज किया है। One minus four x minus x square plus five by two, ये हो जाएगा sine inverse x plus two by two plus constant. तो दोस्तों ये कंप्लीट हुआ आपका क्वेश्चन नंबर फाइव। अब आते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में है integration of root x square plus four x minus five d x. इसको भी हम कंप्लीटिंग स्क्वायर से करेंगे तो क्या हो जाएगा integration of root x square plus four को लिख सकते हैं two into two into x. अब दोस्तों टू और एक्स को छोड़िए तो टू बचेगा, तो टू का स्क्वायर प्लस और टू का square minus minus five d x, ये हो जाएगा। This equals to integration of, ये हो जाएगा रूट, ये दोस्तों पूरा हो जाएगा एक्स प्लस टू का whole square, x plus two का whole square minus four minus five d x, ये होगा इंटीग्रेशन ऑफ, ये हो जाएगा रूट एक्स प्लस टू का whole square minus nine d x, ये होगा। इसको हम लिख सकते हैं integration of root x plus two का whole square minus three square d x. अब दोस्तों एक्स प्लस टू को टी लेंगे तो लिखेंगे यहाँ पे let x plus two equals to t. तो दोस्तों इसको डिफ्रेंशिएट करके करेंगे तो डी एक्स कितना आएगा, यहाँ पे डी टी आएगा, आपने किया है, कई बार किया इसे। तो ये होगा इंटीग्रेशन ऑफ रूट, ये हो जाएगा टी का square minus three square d t. अब यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा दोस्तों, ये root x square minus a square का लगेगा यहाँ पे। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे t by two root t square minus three का square minus three square by two, ये हो जाएगा log mod t plus root t square minus three square plus constant. अब दोस्तों टी की वैल्यू रखेंगे, टी कितना एक्स प्लस टू, तो कितना होगा ये x plus two divided by two, ये हो जाएगा रूट एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस थ्री का square nine minus nine by two, ये हो जाएगा लॉग मॉड, ये हो जाएगा x plus two plus root, ये हो जाएगा x plus two का whole square minus nine plus constant. ये कितना होगा दोस्तों यहाँ पे x plus two divided by two root, ये दोस्तों पूरा जब आप सॉल्व कीजिएगा तो आएगा x square plus four x plus four minus nine minus five minus nine by two, ये हो जाएगा लॉग, ये हो जाएगा mod x plus two plus root, ये भी दोस्तों हो जाएगा x square plus four x minus five plus constant. तो ये हो गया दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब आते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन पे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है यहाँ पे integration of root one plus three x minus x square d x. इसे भी दोस्तों पहले कंप्लीटिंग स्क्वायर से हम चेंज करेंगे। तो क्या कर सकते हैं इसमें, one plus three x minus x square है, अगर हम माइनस कॉमन ले लें तो क्या आएगा x square minus three x minus one, इसको लिख सकते हैं माइनस, यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर, फिर टू से इंटू करेंगे और टू से डिवाइड करेंगे इंटू एक्स। अब दोस्तों टू और एक्स को छोड़कर थ्री बाई टू मिलता है तो थ्री बाई टू का स्क्वायर प्लस और थ्री बाई टू का स्क्वायर माइनस, ये हो जाएगा माइनस वन। ये कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे माइनस, और ये पूरा हो जाएगा x minus three by two का whole square, x minus three by two का whole square minus nine by four minus one, तो ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा दोस्तों x minus three by two का whole square minus four one जा फोर नाइन थर्टीन, तो थर्टीन बाई फोर। अब दोस्तों यहाँ माइनस से इंटू कर दें तो कितना हो जाएगा thirteen by four minus x minus three by two का होल स्क्वायर। इसको लिख सकते हैं दोस्तों root thirteen divided by two का square minus x minus three by two का होल स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, this equals to integration of root, ये हो जाएगा रूट थर्टीन बाई टू का square minus x minus three by two का स्क्वायर डी एक्स। अब दोस्तों x minus three by two को हम टी लेंगे तो लिखेंगे यहाँ पे let x minus three by two equals to t. इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे दोस्तों पूरा तो डी एक्स कितना आ जाएगा यहाँ पे डी टी आ जाएगा। ये हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ रूट, ये हो जाएगा root thirteen divided by two का स्क्वायर माइनस टी का स्क्वायर डी टी। ये दोस्तों यहाँ फॉर्मूला लगा है root a square minus x square का लगाएंगे।
तो क्या हो जाएगा दोस्तों, पहले टी बाई टू से इंटू करेंगे यहाँ पे टी बाई टू, फिर हो जाएगा रूट, ये दोस्तों हो जाएगा रूट थर्टीन बाई टू का स्क्वायर माइनस टी स्क्वायर, और यहाँ पे होगा दोस्तों प्लस, आगे लिखते हैं रूट थर्टीन बाई टू का square by two a square by two, ये जगह sine inverse t divided by root thirteen by two plus constant. अब दोस्तों टी की वैल्यू भी रख देंगे x minus three by two, तो कितना हो जाएगा one by two x minus three by two, ये हो जाएगा रूट थर्टीन बाई टू का स्क्वायर दोस्तों thirteen by four minus x minus three by two का होल स्क्वायर प्लस इसका दोस्तों स्क्वायर करेंगे तो thirteen by four, four two जा एट, तो कितना हो जाएगा थर्टीन बाई एट, ये जाएगा साइन इनवर्स, ये टू ऊपर जाएगा रूट थर्टीन नीचे, और टी की वैल्यू रखेंगे दोस्तों x minus three by two plus constant. दोस्तों इसको और आप आसान भी कर सकते हो इसको, ये हमने कंप्लीटिंग स्क्वायर जो किया है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे वन बाई टू, ये हो जाएगा x minus three by two, ये हो जाएगा दोस्तों रूट जिसको हमने कंप्लीटिंग स्क्वायर किया है one plus three x minus x square plus हो जाएगा थर्टीन बाई एट, ये हो जाएगा साइन इनवर्स। अब दोस्तों यहाँ टू से इंटू करेंगे तो कितना होगा टू एक्स माइनस थ्री, और टू से टू कटेगा दोस्तों तो हो जाएगा two x minus three divided by root thirteen plus constant. तो ये दोस्तों कंप्लीट हुआ आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। अब आते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट का था integration of root x square plus three x d x, ये है दोस्तों, ये हो जाएगा integration of root x square plus two से इंटू करेंगे और टू से divide three by two into x plus three by two का स्क्वायर प्लस और थ्री बाई टू का स्क्वायर दोस्तों माइनस, ये हो जाएगा डी एक्स यहाँ पे। फिर ये कितना होगा इंटीग्रेशन ऑफ रूट, ये हो जाएगा x plus three by two का square minus nine by four d x. अब दोस्तों x plus three by two को टी लेंगे तो लिखेंगे यहाँ पे let x plus three by two equals to t, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे दोस्तों डी एक्स इक्वल्स टू कितना आ गया डी टी। तो ये कितना आएगा दोस्तों इंटीग्रेशन ऑफ, ये हो जाएगा root t square minus nine by four को लिख सकते हैं थ्री बाई टू का स्क्वायर डी टी। तो कितना होगा दोस्तों, ये हो जाएगा t by two root t square minus three by two का स्क्वायर माइनस, अब ए स्क्वायर के आगे माइनस है, ये हो जाएगा थ्री बाई टू का स्क्वायर बाई टू लॉग, ये हो जाएगा मॉड, ये हो जाएगा t plus root t square minus three by two का स्क्वायर प्लस कांस्टेंट। टी की वैल्यू रखेंगे दोस्तों, ये हो जाएगा वन बाई टू, ये हो जाएगा x plus three by two integration, ये हो जाएगा x plus three by two का square minus three by two का स्क्वायर दोस्तों नाइन बाई फोर होगा माइनस, ये हो जाएगा nine by four, four two जाए एट तो नाइन बाई एट हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा log mod x plus three by two plus ये हो जाएगा root x plus three by two का whole square minus nine by four plus constant. ये कितना हो जाएगा दोस्तों वन बाई टू, ये हो जाएगा x plus three by two. दोस्तों इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो आएगा x square plus three x minus nine by eight, ये हो जाएगा log mod x plus three by two plus, इसको भी दोस्तों अगर हम पूरा सॉल्व करेंगे यहाँ पे तो आएगा x square plus three x plus हो जाएगा यहाँ पे कांस्टेंट। तो दोस्तों ये कंप्लीट हुआ आपका क्वेश्चन नंबर एट। अब आते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन पे। नाइन कहता है दोस्तों integration of root one plus x square by nine d x, ये हो जाएगा दोस्तों इंटीग्रेशन ऑफ, तो सॉल्व करेंगे तो रूट में आएगा nine plus x square by nine d x. ये दोस्तों स्क्वायर रूट नाइन का थ्री होता है तो वन बाई थ्री, ये हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ रूट नाइन को लिख सकते हैं थ्री का square plus x square d x, ये हो जाएगा वन बाई थ्री। अब यहाँ पे दोस्तों लगेगा root x square plus a square का, तो क्या हो जाएगा x by two root three square plus x square plus a square by two log mod x plus root three square plus x square plus constant. ये कितना होगा दोस्तों वन बाई थ्री, ये हो जाएगा x by two root nine plus x square plus हो जाएगा नाइन बाई टू, ये हो जाएगा log mod x plus root nine plus x square plus constant. तो वन बाई थ्री से इंटू कर देंगे दोस्तों तो कितना होगा x by six root nine plus x square plus, दोस्तों यहाँ वन बाई थ्री से इंटू करेंगे थ्री से नाइन कटेगा तो थ्री बाई टू आएगा, ये हो जाएगा log mod x plus root nine plus x square plus constant. तो ये कंप्लीट हो गया दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर नाइन। अब आते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन पे। तो ये ऑप्शनल है दोस्तों, पहले हम क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। ये है integration of root one plus x square d x.
अब दोस्तों यहाँ पे भी फॉर्मूला लगेगा root a square plus x square का। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे वन को लिख सकते हैं, वन का स्क्वायर तो हो जाएगा एक्स बाई टू, ये हो जाएगा रूट, और फिर होगा यहाँ पे one square plus x square plus a square by two मतलब वन स्क्वायर बाई टू, और ये होगा log mod x plus root one square plus x square plus constant. या पूरा कितना हो जाएगा दोस्तों, x by two root one plus x square plus one by two log mod x plus root one plus x square plus constant. तो ये दोस्तों कंप्लीट हुआ आपका क्वेश्चन नंबर टेन, और ये ऑप्शनल है इस, इसमें दोस्तों। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टेन का ए ऑप्शन सही है, x by two root one plus x square plus one by two log mod x plus root one plus x square plus constant. तो ये हो गया दोस्तों ए पार्ट सही है इसका आंसर। अब आते हैं दोस्तों लास्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कहता है, इंटीग्रेशन ऑफ रूट, ये हो जाएगा x square minus eight x plus seven d x, ये हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा दोस्तों, integration of root x square, eight को लिख सकते हैं दोस्तों two into four into x. अब दोस्तों टू और एक्स को छोड़कर फोर बचता है, फोर का स्क्वायर प्लस और फोर का square minus plus seven d x, ये होगा। ये पूरा हो जाएगा दोस्तों एक्स माइनस टू का whole square, sorry x minus four का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा रूट एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर और माइनस सिक्सटीन प्लस सेवन, यहाँ हो जाएगा डी एक्स। ये हो जाएगा दोस्तों integration of root x minus four का होल स्क्वायर, सिक्सटीन में से सेवन गया नाइन, यहाँ हो जाएगा डी एक्स। नाइन को लिख सकते हैं दोस्तों थ्री का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा integration of root x minus four का whole square minus three square d x. अब दोस्तों एक्स माइनस फोर को टी लेंगे तो लिखेंगे let x minus four equals to t, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो डी एक्स कितना आएगा यहाँ पे डी टी। तो ये हो जाएगा integration of root t square minus three square, ये हो जाएगा डी टी। ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे t by two root t square minus three square, ये हो जाएगा minus three square by two, ये हो जाएगा log mod t plus root T square minus three square plus constant. अब दोस्तों टी की वैल्यू वापस रख देंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे वन बाई टू, ये हो जाएगा एक्स माइनस फोर, ये हो जाएगा रूट एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर, थ्री का square nine minus nine by two, ये हो जाएगा लॉग मॉड टी कितना है दोस्तों एक्स माइनस फोर प्लस ये हो जाएगा रूट एक्स माइनस फोर का whole square minus nine plus constant. तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों x minus four divided by two root, दोस्तों इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो आएगा x square minus eight x plus seven minus nine by two, ये हो जाएगा लॉग, ये हो जाएगा mod x minus four plus ये हो जाएगा root x square minus eight x plus seven plus constant. तो दोस्तों देखते हैं इसमें कौन सा सही है। इसमें minus nine by two log mod, ये देखिए फोर्थ पार्ट सही है दोस्तों, ये देखिए आपके सामने डी वाला part, one by two x minus four root x square minus eight x plus seven minus nine by two log mod x minus four plus root x square minus eight x plus seven plus constant. तो डी वाला पार्ट दोस्तों सही है, आंसर हो जाएगा इसमें डी। तो दोस्तों ये कंप्लीट हुआ आपका एक्सरसाइज 7.7। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों लाऊंगा मैं, उसमें आपको डेफिनेट इंटीग्रल के बारे में बताऊंगा और भी कई चीज़ें बताऊंगा। थैंक्स।